दोस्तों, एक बार भगवान विष्णु की सभा हुई जिसमें सभी देवगण बारी बारी से आते हैं। शिव भगवान आए, गणेश जी आए, राम जी आए, हनुमान जी भी आए। तभी उसी वक्त यमराज आए। यमराज ये देखते हैं कि एक नन्ही सी चिड़िया गार्डन में बैठी हुई है। यमराज और चिड़िया दोनों एक दूसरे को देख लेते हैं। यमराज यह देखने के बाद चले जाते हैं। तभी कुछ देर के बाद गरुड़ भगवान आते हैं। गरुड़ भगवान जो पंछियों के राजा होते हैं, वह भी उस नन्ही चिड़िया को देखते हैं। नन्ही चिड़िया बहुत ही डरी हुई रहती है। तब गरुड़ भगवान नन्ही चिड़िया से पूछते हैं कि ऐ नन्ही चिड़िया, तुम डरी क्यों हो? नन्ही चिड़िया सब बात गरुड़ भगवान को बता देती है कि कुछ देर पहले सभा भवन में यमराज भी आए हैं, वो मेरे को बहुत ही बुरी तरह से देख रहे हैं, निश्चित ही मेरा अंत समय आ चुका है। गरुड़ भगवान सब कुछ जान जाते हैं और फिर बोलते हैं कि नन्ही चिड़िया, तुम डरो मत। ऐसा कहते हुए अपने पीठ में बैठा लेते हैं और उड़ जाते हैं। चिड़िया को हिमालय पर्वत में छिपा देते हैं। फिर वापस सभा भवन में आ जाते हैं। थोड़ी देर के बाद सभा समाप्त हो जाती है और एक एक करके देवगण बाहर आ जाते हैं। यमराज भी बाहर आते हैं, उनके पीछे गरुड़ भगवान आते हैं। यमराज उस स्थान पर देखते हैं कि चिड़िया तो नजर नहीं आ रही है। तो ये देखकर गरुड़ भगवान पूछते हैं कि ऐ यमराज, उस खाली स्थान पर क्या देख रहे हो? यमराज ये बोलते हैं कि मैं उस स्थान पर देख रहा था कि वहां पर चिड़िया तो है नहीं। गरुड़ भगवान गुस्से से बोलते हैं कि उस नन्ही सी चिड़िया के पीछे क्यों पड़े हुए हो? तो यमराज बोलते हैं कि यह इस जो चिड़िया है, जो इसकी मृत्यु हिमालय पर्वत में लिखी हुई है और ये यहाँ क्या कर रही थी। यह बात समझ में गरुड़ भगवान को आ जाती है और बोलते हैं कि हे भगवान, मेरे से इतना बड़ा अनर्थ क्यों हो गया? मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि जिसकी मृत्यु जिस स्थान पर लिखी है वो उस स्थान में जाकर मरेगा। ये पूर्णता सत्य है और ये सीखने योग्य है। इसलिए आपको अपने जीवन में अच्छे काम करना चाहिए। जीवन में जो जिस घड़ी लिखा है वो हो के रहेगा, उस चीज को हम टाल नहीं सकते हैं। मैं अनुराग, आप देख रहे हैं entertainmentmediadekhodilse. Please like, subscribe my.